गाओं के लोग स्वास्त जैसी बुनियादी सुवधाओं से भी वंचित हैं जिसका उधारन है पंगा जूर का टेका मेटा गाओं यहाँ एक अपाहिच पिता को अपनी बिमार बेटी को खाट पर लाद कर कई लोगों के सहारे 7 किलोमीटर पैदल चल कर अस्पताल ले जाना पड़ा 15 दिनों से चिनको बाई नाम की एक महिला बिमार थी जिसे लगातार हो रहे बारिश और गाओं तक सडक और उफनते नालों पर पुलना बनने के कारण अस्पताल नहीं ले जाया जासका जब नाले कर जलस्तर कम हुआ तो दिव्यान पिता अपनी बीमार बेटी को खाट पर लाद कर ग्रामेडों की मदद से 7 किलोमीटर का सफर पैदल तैक करके एक मिशी अस्पताल पुहँचा यहां उसका इलाज चल रहा है लेकिन हालत बेहत नाजुक है बहरहाल इस तस्वीर को देखने के बाद भूपेश सरकार के विकास के नारों पर सवाल या निशान लगता है काकेश से न्यूस के लिए भोजेंदर बर्मा की रिपोर्ट